2D और 3D वस्तुओं की छाया की अवधारणा। आइए हम दो आयाम और तीन आयाम की वस्तुओं द्वारा गठित छाया का अध्ययन करते हैं। यदि हम टॉर्च बेलन के लंबवत रखते हैं, तब गठित छाया यहाँ दिखाई गई है। यहाँ हम देख सकते हैं कि छाया एक आयत का निर्माण करती है, जो दो आयामी आकृति है और बेलन तीन आयामी आकृति है। अब हम बेलन के साथ टॉर्च क्षैतिज रखते हैं, तब बनी छाया वृत्तीय होगी, यह भी दो आयामी आकृति है। तथापि यदि बेलन खोखला है तो छाया सिर्फ़ एक अंगूठी की तरह होगी। एक गोले के लिए किस प्रकार की छाया बनती है? एक गोले के लिए प्रकाश के स्रोत को जहाँ कहीं भी रखा जाता है, छाया हमेशा एक वृत्त होगी। इस गतिविधि से हम निष्कर्ष निकालते हैं कि किसी भी वस्तु की छाया हमेशा दो आयामी होती है। यह वस्तु के आयाम पर निर्भर नहीं करता है।